दुनिया की कोई भी चीज़ हमेशा के लिए नहीं बनी है। हर एक चीज़ का एक एक्सपायरी टाइम होता है। किसी चीज़ में वो डेट printed होती है और किसी चीज़ को हमें अपने चेक्स मेथड से डिसाइड करना पड़ता है कि इसे कब डिस्कार्ड करना है। मैं यहाँ पे कुछ डिस्कार्डिंग मेथड शेयर कर रही हूँ। नमस्ते and welcome back to rebounce again. Kitchen की जो वुडन चीज़ें हैं, जैसे कि स्पैचुला, चॉपिंग बोर्ड, इनके लिए आप इनमें क्रैक्स देखिए, क्योंकि अगर क्रैक्स हैं तो जैसे ही आप उसमें सब्जी चलाएंगे फूड पार्टिकल उसके बीच में फंस जाएगा। इसी तरह अगर चॉपिंग बोर्ड साइड से क्रैक हो गया है तो वहां पे भी फूड पार्टिकल इकट्ठा होने के चांसेस हैं। अगर आपको लाइफ बढ़ानी है तो वुडन सामान को बाकी बर्तन के साथ धोने के बाद ना रखें, साइड में रखें। चॉपिंग बोर्ड नीचे मॉइस्चर से और जल्दी खराब होता है तो हमेशा धोने के बाद एक स्टैंड या प्लेट रखें और उसके ऊपर चॉपिंग बोर्ड रखें, लाइफ बढ़ जाएगी। बाथरूम में मैंने ये पार्टीशन के लिए शावर कर्टन लगाया है, लेकिन ओवर द टाइम इसमें मोल्ड जमा हो जाता है और कई जगह से ये फट भी गया है, तो चेंज करने का टाइम आ गया है। मैंने यहाँ पे परमानेंट ग्लास पार्टीशन इसलिए नहीं लगाया है क्योंकि बाथरूम बहुत बड़ा नहीं है तो कपड़े धोने में प्रॉब्लम होती है। मैंने दो शावर कर्टन लिए थे, ऑफर में था, कुछ दो सौ पचास रुपए के आए थे। लेंथ में बहुत बड़े हैं, अराउंड बारह फीट के। यहाँ पे ग्रूव्स हैं जिसमें आप हुक डाल के इनको लगा सकते हैं। ये हुक साथ में ही आए थे। ये हुक बहुत सारे नंबर में मिले थे तो इनको मैं ऑर्गेनाइजर में भी यूज करने वाली हूँ। फिलहाल के लिए ये जो शावर कर्टन है इतना लंबा है तो पुराने वाले शावर कर्टन का मेजरमेंट लेके मैं इस नए वाले को कट कर लूंगी और नीचे का जो पोर्शन बचेगा उसको मैं कहाँ यूज करती हूँ मैं आपको अभी थोड़ी देर में दिखाऊंगी। कट करने के बाद नीचे से मैंने फोल्ड करके सेलो टेप अच्छे से चिपका दिया है ताकि वो वहां से फटे नहीं। पिछली बार की गलती मैं रिपीट नहीं करना चाहती थी। लगाने के बाद एकदम परफेक्ट मेजरमेंट का आया है और दो तीन दिन तक तो मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। ये जो पुराना वाला शावर कर्टन है ये भी आधी दूर तक ही खराब है तो मैं उसको वहां से कट कर लूंगी, नीचे वाला पोर्शन फेंक दूंगी। बस इस बचे हुए पोर्शन को मैं कहाँ यूज करूंगी देखिए। बाथरूम का जो डोर है वो मॉइस्चर की वजह से जल्दी खराब होता है तो यहाँ पे मैंने उसको स्टिक कर दिया है अगेन सेलो टेप की हेल्प से। ये डोर नीचे से खराब होने लग गया था, आप देख ही रहे हैं इस तरह के क्रैक्स आ रहे थे, बट ये पॉलीथीन लगाने के बाद लगभग दो साल से ये ऐसी का ऐसा है। एक तो कर्टन लगा है और दूसरा यहाँ पे भी प्रोटेक्टेड है तो ये काफी दिन तक चल जाएगा। लकली मुझे टाइल्स की मैचिंग का कर्टन मिल गया था।
मैं बचत करने में बहुत स्ट्रांगली बिलीव करती हूँ, लेकिन मैं अपने हेल्थ के साथ कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करती। अगर स्पॉन्जेस वगैरह ख़राब हो गए हैं तो उनमें बैक्टीरिया जल्दी ग्रो होंगे। स्पेशली इस तरह के जो वायर मैश होते हैं, अगर ख़राब हो गए तो हाथ में भी लगने के चांसेस हैं। हमेशा मैं स्पॉन्ज स्पेयर में रखती हूँ और ख़राब होने के बाद लगभग एक महीने में तो मैं चेंज ही कर देती हूँ। इससे बैक्टीरिया प्लेट्स वगैरह में नहीं रह जाएंगे और जल्दी बीमारी नहीं होगी। ये जो ग्रेटर है यहाँ से रस्ट लगने लग गया है। इसको आप कहीं भी रखो तो वहाँ पे मार्क आने लग गए थे। टाइम आ गया है इसको हटाने का। ये जो पानी निकालने का बर्तन है इसका हैंडल टूट गया। अगर इसे पानी निकालती हूँ तो ये फिसलता है, तो इसको भी हटाना है। इसी तरह से मुझे केक बनाने का शौक चढ़ा था। अब ये मैंने विस्कर ले आई, लेकिन ये खराब क्वालिटी का था, तो जैसे इसे मिक्स करो ये निकलने लग जाता है। ये पीलर, इसके एक तो शार्पनेस खराब हो गई है, दूसरा यहाँ पे जो ग्रोव्स हैं वहाँ पे गंदगी बहुत जल्दी जमा होती थी, तो इन सबको मैं अभी डिस्कार्ड करने वाली हूँ। हमारे जो टिफिन होते हैं स्टील के होते हैं, उनको लीक प्रूफ बनाने के लिए इस तरह की एक प्लास्टिक की गैस्केट लगी होती है। वीक में एक बार इसको ज़रूर निकाल के क्लीन कीजिए, क्योंकि इसके जो चारों तरफ का ग्रूव है इस कैप का, यहाँ पे फूड जमा हो जाता है। इसी तरह से मैंने कुछ और गलतियां की कि मैं इसको क्लीन नहीं करती थी और जब मेरे ध्यान में आया तो ये बहुत ही गंदा हो चुका है। इसको क्लीन करने के लिए इसको मैं विनेगर के पानी में डुबा के क्लीन करूंगी, शायद हो जाए। बॉटल हमें एवरी सिक्स मंथ में रिप्लेस कर देना चाहिए, चाहे वो कितनी ही अच्छी क्वालिटी और ब्रांड का ना हो, क्योंकि प्लास्टिक के बॉटल में इस तरह से अगर चिपिंग होने लग गई तो वो खराब है। इस तरह के जार को चेंज करने के लिए ये साउंड सुनिए, अगर इस तरह का साउंड आ रहा है तो इसको हटाने का टाइम आ गया है। जैसे जैसे मेरे जार खाली हो रहे हैं मैं इनको साइड रख रही हूँ, इनको रिप्लेस करूंगी बहुत ही जल्द। इस तरह के ग्लास जार, अगर इनका कैप मेटल का है तो आप देख रहे हैं रस्ट जल्दी लग जाता है, स्पेशली पिकल और सॉल्ट वाले में। तो आपको इनकी लिड मार्केट में स्पेयर पार्ट्स में मिल जाएगी, तो आप इनको खरीदिए। ये सुंदर भी दिखते हैं और आपकी हेल्थ को स्पॉइल होने से बचाएंगे। टूथब्रश हमें एवरी सिक्स टू एट मंथ में रिप्लेस करना चाहिए। कई बार उसके ब्रिशल खराब हो जाते हैं, कलर चेंज होता है, इवन दो वो अच्छी कंडीशन में है फिर भी आठ महीने में टूथब्रश हमें रिप्लेस करना चाहिए। कंघी के अगर इस तरह से टीथ टूट गए हैं तो हमारे स्कल में इन्फेक्शन करेंगे और बाल जल्दी झड़ेंगे, तो इसको भी हटा दीजिए।
घर में बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक सामान होते हैं, जैसे कि ये कैमरा अराउंड 2010 में मैंने जब कॉलेज में थी तब खरीदा था, अब इसका कोई यूज नहीं रह गया। इसी तरह टीवी का जो ये यूएसबी कनेक्टर है जिससे हम मोबाइल कनेक्ट करते हैं, उसका भी अब यूज नहीं रह गया, तो इनको रखने का क्या मतलब है। इनको मैं डिस्कार्ड करने वाली हूँ। अगर कुछ एक्सचेंज ऑफर में मिल जाता है तो वेल एंड गुड। आपने देखा होगा मेरे घर में बहुत सारे सॉफ्ट टॉयज हैं। मेरे बेटे के टॉय से मैंने घर डेकोरेट किया है। कुछ चीजें तो मैंने ऐसी रखी हुई हैं कि ये सोच के कि अब मेरे बहन के बच्चे खेलेंगे, लेकिन अब वो भी बड़े हो गए हैं। टाइम आ गया है कि इनको मैं किसी और को दे दूं। ये छोटे-छोटे टॉय से तो अब कोई खेलता भी नहीं है। अगर मैं इनको हटा दूंगी तो ये वाला स्पेस मुझे मिल जाएगा कुछ और चीजें ऑर्गेनाइज करने के लिए, क्लीनिंग का टाइम भी बचेगा। इसी तरह से ड्रेसिंग टेबल सबसे बड़ा एरिया होता है जहाँ पे हम ऐसी चीजें रखते हैं जिसका कोई यूज ही नहीं है। नेल पेंट ड्राई हो गया है, लिपस्टिक लिप लाइनर एक्सपायर हो गए हैं। कई बार तो मुझे हंसी आती है, ये मेहंदी का खाली रैपर मैंने रखा ही क्यों है। अपने पर्सनल हाइजीन का ख्याल रखिए। लोफा जनरली हम बाथरूम में टांग के रखते हैं और हमारा ध्यान भी नहीं जाता कि उसमें फंगस ग्रो हो चुका है। इससे कई तरह की स्किन की एलर्जी हो जाती है। ये वाला टूल जो फुट फाइलर है, आप देखिए इसके ब्रिसल्स खराब हो गए हैं, पीछे का स्टोन निकल गया है, स्क्रबर भी खराब हो गया है। इसको हटा देने में ही भलाई है। किचन में ये कढ़ाई मैंने सिर्फ इसलिए रखी है ताकि सर्दियों में मैं मस्टर्ड ऑयल कर दूं लगाने के लिए। इसी तरह से ये जो तवा है ये चिपिंग होने लग गई है। इसका बीच का एरिया तो अच्छा है but it is not good for health. Replace का टाइम आ गया है। जो क्रैक्ड बर्तन है, जैसे कि स्पेशली लिड पता नहीं क्यों क्रैक हो जाती है, इनको हटा देना चाहिए। ये मैंने अभी रिसेंटली अपनी गलती से सीखा जब मांजते समय मेरा हाथ कट गया। किचन में नाइफ बहुत सारे ऐसे होते हैं हम खरीद लेते हैं फिर उनकी धार काम नहीं करती। बस इस नाइफ का जो ग्रिपिंग है वो बहुत अच्छा है और दूसरी तरफ फ्लैट है, तो मैं इसका यूज करती हूँ वैक्सिंग करने में। इससे वैक्स बहुत अच्छे से स्प्रेड हो जाता है। ये जो बैग है, एक्चुअली ये वेजिटेबल बैग है, मैंने खुद स्टिच किया था। नीचे गंदा है, नॉर्मल सी बात है, बारिश में आप लेके जाओगे एक दो जगह रखोगे तो कीचड़ लग जाएगा, वो कंसर्न नहीं है। इसका हैंडल देखिए, इसका हैंडल पुराना हो गया है, अब ऐसा लग रहा है टूट जाएगा। तो या तो ये बैग रिप्लेस करना चाहिए या फिर इसका हैंडल रिपेयर करना चाहिए, नहीं किसी दिन रास्ते में टूट गया तो मुसीबत हो जाएगी।
डीआईवाई के नाम पे जो हम कचरा इकट्ठा करते हैं, उसका सबसे अच्छा रूल ये है कि उसकी फ्रिक्वेंसी डिसाइड कीजिए। जैसे कि मैं सारा सामान जो भी मुझे मिलता है इस बॉक्स में रखती हूँ। रूल ये है कि अगर विद इन एक मंथ मैंने कुछ बना लिया तो ठीक, वरना फेंक देती हूँ। इसमें मुझे एक पुराना रबर बैंड मिला, उसको मैं यूज करूंगी डस्ट पैन को हैंग करने में। पुरानी रस्सी हटाई और इसमें नई लगा दी। कोई भी जब आप चेंज करते हो ना, आपको बहुत सारा सुकून और सेटिस्फैक्शन मिलता है। किचन के जो नैपकिन हैं वो बहुत सारा काम करते हैं। ऑयल वाइप करना, गैस स्टव वाइप करना खराब हो जाते हैं। टाइम टू टाइम डिस्कार्ड जरूर करें। घर में बहुत सारे झाड़ू होते हैं, कुछ के ब्रिसल्स खराब होते हैं, बट पता नहीं मैंने उनको क्यों रखा हुआ है। अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक का झाड़ू भी मैंने लिया, लेकिन आप देख रहे हैं इसके ब्रिसल्स ऐसे राउंड एंड राउंड हो गए हैं। घर में जो भी ऐसी चीजें हैं जिनको आप यूज नहीं करते हैं, या तो उसको कहीं और यूज कीजिए या सबसे अच्छा डिस्कार्ड कर दीजिए। पता नहीं मेरे साथ ऐसा होता है कि सबके साथ। कपड़े धोते समय और आयरन करते समय ढेर लग जाते हैं और पहनते समय कुछ मिलता ही नहीं है। जो कपड़े आप नहीं पहनते, टाइट हो गए हैं, उनको डिस्कार्ड कर दें, अलमारी में जगह खाली हो जाएगी। और बहुत सारी चीजें, स्पेशली स्टेशनरी कि तारे स्केच पेन, पेंसिल्स, क्रेयॉन्स हमारे पास इकट्ठा होते हैं। उनमें से कुछ काम करते हैं और कुछ काम करते ही नहीं हैं। बिना मतलब का जगह लेके रखे हैं। डिस्कार्डिंग जरूरी है। शू रैक में एक बार जरूर झांकें। ये मेरे बेटे के शूज हैं जो किसी फंक्शन के लिए लिए थे, एक बार ही उसने पहने, अच्छी कंडीशन में हैं, लेकिन अब छोटे हो गए हैं। फुटबॉल के जो स्टड होते हैं वो छह महीने से ज्यादा नहीं चलते क्योंकि हम बहुत टाइट लेते हैं। फुटवेयर जनरली जो बाथरूम के स्लीपर होते हैं, अगर उनका सोल घिस गया है तो कभी यूज ना करें। अभी पंद्रह दिन पहले की बात है, मैं अपने स्लीपर से, क्योंकि उनके स्लो नहीं थे, पहन के फिसल गई। थैंक गॉड चोट तो नहीं आई, बट हमें समय समय पे उनको डिस्कार्ड जरूर करना चाहिए। कुछ चीजों की एक्सपायरी नहीं होती, जैसे कि अगर बेसन या आटा हमने पिसवाया है तो एक्सपायरी कहाँ से आएगी। तो एक्सपीरियंस के बेसिस पे जनरली जो हम मार्केट से लाते हैं उनकी एक्सपायरी थ्री मंथ की होती है, तो आप इनका भी एक्सपायरी थ्री मंथ समझिए। थ्री मंथ में अगर वो डायरेक्ट यूज नहीं हो रहे हैं तो उनको किसी और जगह पे या मिक्स करके यूज कर लीजिए, क्योंकि इस टाइम के बाद उसमें कीड़े लगना ऑब्वियस सी बात है। एक और मेरी बहुत गंदी आदत है, जैसे कि ये लिड है, इनके गैस्केट मैंने मार्केट से रिप्लेस किए, नए लग गए, लेकिन पता नहीं क्यों ये पुराने वाले मैंने रखे हैं ये सोच के कि काम आएंगे। आज मैंने डिसाइड किया है कि नहीं, इनको अब तो डिस्कार्ड ही करना है। इसी तरह कुकर के लिड की जो गैस्केट थी खराब हो गई थी, मैंने नई खरीद ली, लेकिन पुराना शायद डीआईवाई करूंगी करके रखा था। आज तो पक्का डिसाइड है कि इनको मैं थ्रो करने वाली हूँ।
ये सब तो चलता रहेगा, लेकिन जिंदगी का सफर इतना खूबसूरत है कि इसके हर पल और हर लम्हे को पूरे दिलो जान से एंजॉय करना चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.